नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं jays the news. Businessman Raj Kundra और बॉलीवुड एक्ट्रेस shilpa shetty को लेकर एक बड़ी अपडेट आ रही है। अब इन दो के दोनों की मुसीबतें वन बाय वन करके बढ़ती ही जा रही है। जहां पर पिछले काफ़ी टाइम से लगातार इस चीज़ की आशंका थी, जहां पर खुद shilpa shetty ये बात बोल रही थी कि raj kundra जो हैं वो इनोसेंट हैं और उन्होंने कुछ भी नहीं किया। लेकिन उस टाइम सिर्फ और सिर्फ पोर्न वीडियोज़ की बात हो रही थी कि उसमें उस केस में हो सकता है कि ये बच जाएंगे। लेकिन अब जिस तरह से नए नए केस इनके सामने खुल रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग है। अभी दो दिन पहले ही आप लोगों ने एक जो गोल्ड का स्कैम जो इनके द्वारा किया गया था shilpa shetty और raj kundra के द्वारा, उसमें आपने देखा ही कोर्ट ने बड़ा फैसला सुनाते हुए सचिन जोशी जो कि एक एक्टर हैं उनको जो है मतलब उनकी जीत हुई है और raj kundra और shilpa shetty की उस केस में हार हुई है। मतलब कि वहां पर भी raj kundra और shilpa shetty गलत थे। और अभी अभी जो अपडेट आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि गुजरात के एक व्यापारी हैं जिन्होंने एक केस दर्ज कराया है और ये केस जो है raj kundra के खिलाफ में है। इनके द्वारा सीधा सीधा आरोप लगाया गया है कि दो हज़ार उन्नीस में इनसे तीन लाख रुपए की ठगी की गई थी, मतलब कि धोखाधड़ी का आरोप लगाया गया है इनके द्वारा। और इस केस की भी अब छानबीन होनी स्टार्ट हो चुकी है और अगर इस केस में भी गलत पाए जाते हैं तो raj kundra के ऊपर इस केस में भी कार्रवाई होगी। तो कहीं ना कहीं से raj kundra के ऊपर लगातार एक से बढ़कर एक कार्रवाई की जा रही है और बहुत ही कम चांसेस है raj kundra का अब बचने का। अब raj kundra को वैसे भी चौदह दिन की जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया गया है आज कोर्ट के फैसले के द्वारा। अब देखते हैं कि क्या raj kundra को जमानत आने वाले टाइम पे मिलता है या नहीं मिलता है। आपका क्या ओपिनियन है, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।